एक जो thesis है इसके कौन कान से pass होते है उसके बारे में हम discuss करेंगे तो एक जो thesis है उसके start के अंदर एक summary लिखी जाती है जिसको हम abstract या summary का नाम देते हैं यह short description है यानि जो आपका पूरा thesis है यह उसका खुलासा है अब आम तोर पर जो abstract है इसको thesis के बिलकुल start के अंदर लिखा जाता है लेकिन वह सारी universities के अंदर thesis की जो summary है वो बिलकुल thesis के end के उपर लिखवाई जाती है दूसरा जो part है वो introduction है introduction basically आपका जो topic होता है उसकी marketing है इसके अंदर आपने comprehensively ये बताना होता है कि जो आपने topic select किया इसके मतलिक पहले कितना काम हुआ उसके बाद ये जो काम आपने select किया इसकी जरूरत क्या क्यों महसूस हुई उसके बाद आप जो काम करने जा रहे हैं उसके अंदर आप क्या करेंगे और उसकी importance क्या होगी ये आमतार पर जो thesis का introduction है कुछ universities के अंदर introduction और review of literature को combine करके लिखा जाता है अगर introduction और review of literature को combine करके लिखा जाए तो फिर जो introduction है उसको लिखने का style ज़रा different होगा फिर इसके अंदर हम detail information add करेंगे इसके अंदर तमाम जो previous published literature है उसको इसका part बनाएंगे यानि उसकी comprehensive detail हम देंगे के पहले क्या काम हो चुका है और gaps कहां पे है कौन कौन सा ऐसा area है जो के अभी तक explore नहीं हुआ और उसके बाद मुख्तलिफ जो studies हैं उनकी क्या limitations रही है अगर review of literature और introduction को combine कर के नहीं लिखा जाता तो फिर आम तर पर जो introduction है उसको short लिखाया जाता है दो से ड़ाई pages का introduction उस दूरत में काफी होता है जो तीसरा part है materials and method इसके अंदर हमने अपने काम के मतलिक detail प्रवाइड करनी होती है कि हमारा plan of work क्या है हम study कप करेंगे, हम study कहां पे करेंगे या हमने study कहां पे की उसके बाद उसके अंदर हमने कौन कौन से chemicals काảnा किया उसके बाद किस methodology को हमने follow किया उसके बाद हमने जो result आये उसको अगर analyze किया तो उसका analysis जब हमने किया तो उसके लिए कौन से statistical analysis का हमने इस्तमाल किया कि तमाम चीजें हम materials and method के section के अंदर लिखेंगे उसके बाद जो next part होगा results हमने जब अपना experiment पर फार्म किया या अगर हम एक taxonomic study कर रहे हैं तो हमने अगर मुखतलिफ जो animals को study किया उसके जो description होगी उसके जो diagnostic characters होगे उसके जो मुखतलिफ body parts की जो measurements हैं उसको हम इस part के अंदर शामिल करेंगे उसके बाद next जो part होगा discussion इसके अंदर हम अपने results को compare करेंगे दूसरे results के साथ मसला हमने एक study की हमारी study दूसरी study से कैसे match करती है या उसे कैसे differ करती है उसके बाद अगर हमारे results previous studies से differ करते हैं तो उसकी possible reasons क्या हो सकती है और इसके अंदर हम ये चीज़ भी शामिल करेंगे कि जो हमने study की उसके अंदर अगर कोई limitation है तो वो क्या थी उसके बाद हम मजीद जो है इस study को कैसे improve कर सकते हैं और हमारी prediction क्या हो सकती है उसके बाद हमारा जो next portion है इसके अंदर हम references लिखेंगे हमने जब thesis का introduction लिखा उसका review of literature लिखा उसकी discussion लिखी उसके अंदर हमने बहुत सारे research articles बहुत सारे thesis बहुत सारे हमने monograph या और जो published material था उसका इस्तमाल किया तो उसको हम cite करते हैं हम text के अंदर भी cite करते हैं और बाद में references के अंदर या citations के अंदर हम full citation उनकी provide करते हैं इसी तरीके से जब हमने एक research article लिखना होता है तो research article के अंदर हमने सबसे पहले abstract लिखना होता है जो के short summary होती है इसके अंदर आम तोर पर हम 200 से 250 words का इस्तमाल करते हैं उसके बाद हम short introduction जो के एक से date page का introduction होता है उसके बाद material and methods इसके अंदर हम brief methodology लिखते हैं thesis के अंदर हम detail methodology लिखते हैं हम chemicals की पूरी list प्रवाइड करते हैं हमने chemicals को किस तरीके से prepare किया उसकी पूरी detail देते हैं लेकिन जब हम research article लिखते हैं तो उसके अंदर इन चीजों को brief किया जाता है उसके बाद फिर results results को हम बहुत comprehensive तरीके से short results हम research paper के अंदर लिखते हैं और इसके अंदर जो number of figures और number of tables की जो तादाद होती है वो limited होती है thesis के अंदर हम detail provide कर सकते हैं लेकिन जो research article है उसके अंदर results को short करके लिखा जाता है उसके बाद discussion और उसके बाद acknowledgements लिखी जाती हैं और last जो portion है वो references हैं यहाँ पे हमने अपने research articles के अंदर जिन जिन research articles को या books को या review articles को या thesis को consult किया उनके references हमने last पर शामल करने होते हैं